Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आज के ट्रिगर्स कौन-कौन से हैं और साथ में आज के जो रिजल्ट्स आए हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। Delta Corp के ऊपर जो जीएसटी का यहाँ पे चल चल रहा था, एक जीएसटी के नोटिस आ रहे थे, तो उनके ऊपर क्या पॉजिटिव आउटकम निकल के आया है और क्या यहाँ से मार्केट अपसाइड ले सकता है या फिर और करेक्शन करेगा, तो सारी डिटेल्स हम देखेंगे। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है और आप सब वहां पे हमारे से क्वेश्चंस भी कर सकते हो, अपने ट्रेड के बारे में पूछ सकते हो। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले तो हम अपडेट ले लेते हैं जो हमास और इसराइल का युद्ध चल रहा था उसके बारे में। तो उसके अंदर यहाँ पे कोई बड़ी जो नेगेटिव है वो चीज़ नहीं निकल के आ रही है। अब यहाँ पे युद्ध है वो रुकने की बातें हो रही हैं, सीज फायर की बातें हो रही हैं, क्योंकि यहाँ पे लगभग 6300 के करीबन यानी 6300 लोगों के करीबन यहाँ पे मर चुके हैं, तो जिनके अंदर बहुत सारे सिविलियंस हैं वो मारे गए हैं। तो ये इतना बड़ा आंकड़ा है वो यहाँ पे आया है निकल करके सामने, तो कोई छोटी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देखोगे कि युद्ध है वो रुकने रुकने की बातें हो रही हैं, ठीक है। मांग तो यहाँ पे सभी अब कर रहे हैं कि अब ये रुकना चाहिए, बहुत सारी चीजें हो गई हैं, लेकिन देखना होगा कि क्या चीजें अब इसके अंदर होगी। हमास है उसने दो इसराइल के जो होस्टेजेस हैं उनको भी यहाँ पे रिलीज किया है। उन होस्टेज ने यहाँ पे आकर के बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं बोला है हमास के बारे में, तो वो भी चीज हुई है यहाँ पे। और यहाँ पे आप देखोगे कि यूएन के जो महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस, उनका इस्तीफा मांग रहा है इसराइल, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे कुछ उल्टा सीधा बयान दे दिया होगा बच्चों बुजुर्गों को लेकर के, ठीक है। तो ये इनको साफ साफ कहा है कि यूएन का नेतृत्व करने के लायक ही नहीं है ये, ठीक है। तो ये चीज भी हुई है। तो यहाँ पे मैंने अब अपडेट दे दी है कि इसको लेकर के नेगेटिव चीज नहीं हो रही है, अब यहां से युद्ध है वो रुकने की तरफ चलेगा। तब युद्ध रुकने की तरफ चलेगा तो यहां पे क्रूड ऑयल को आप देखोगे तो वो भी ठंडा होने की काम करे, करेगा। और अभी देखोगे तो लगभग वो 88 यहाँ पे डॉलर, डॉलर के करीबन चल रहा है, ठीक है। तो वो चीज आपको देखोगे तो जब ऑयल प्राइस है जो वो डाउन हो रहा है तो मार्केट के लिए अच्छी चीज हो गई ये वाली। अब यहाँ पे सेकंड न्यूज जो न्यूज है वो, वो भी देख लेते हैं कि बिटकॉइन को लेकर के आ रही है, और बिटकॉइन को लेकर के आ रही है तो इसको हम कोरिलेट करेंगे जो इक्विटी मार्केट है उससे भी। अब देखो बिटकॉइन को क्रिप्ट जो cryptocurrency है इसको ईटीएफ के अंदर मंजूरी की बात हो रही है, और इस मंजूरी की बात होने पर ही सिर्फ ये 10% उछल चुका है। लगभग आप देखोगे कि ये पैंतीस हजार डॉलर के करीबन चला गया है। इसको कुछ ही टाइम पहले आप देखो कि यहाँ पे ये सत्तर हजार पैंसठ हजार के करीबन पैंसठ हज़ार डॉलर के करीबन था, वहाँ से करेक्शन किया और ये लगभग पंद्रह सोलह हज़ार डॉलर के करीबन आ गया था। और वहाँ से अब आप देखोगे तो ये करंट सिनेरियो ये है कि चौंतीस हज़ार यहाँ पे पैंतीस हज़ार डॉलर के करीबन चला गया है, ठीक है। तो यहाँ से आप देखो कि ये वाला जो रेजिस्टेंस एरिया था, इस रेजिस्टेंस एरिया को इसने बहुत अच्छे तरीके से निकाला है ऊपर के साइड में, और यहाँ से हो सकता है कि ये अपसाइड देने की कोशिश करे। अब ये अपसाइड देने की कोशिश करेगा ना, तो देखो बिटकॉइन में भी रियल मनी लगती है, ऐसा नहीं कि मनी नहीं लगती है। तो पैसा यहाँ आ रहा है ना, ये जब ऊपर जा रहा है तो पैसा आ ही रहा है ना, तो जब यहाँ पैसा आ रहा है ना तो लोगों के पास पैसा तो है ही ना, तो लो इक्विटी मार्केट के अंदर भी पैसा आएगा। तो आपको यहाँ पे चार्ट इस प्रकार से कोरिलेट करना होगा कि बिटकॉइन में पैसा आएगा तो वो इक्विटी में भी आता है, ठीक है। तो यहाँ से बिटकॉइन सपोर्ट लेकर के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, तो इसका मीन ये रखना है कि अब इक्विटी मार्केट है वो ज्यादा डाउनसाइड नहीं दिखाएँगे, यहाँ पे कंसोलिडेट करेंगे जिस प्रकार से इसने किया है, और उसके बाद में अपसाइड बन सकती है। तो ये मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे Delta Corp को देख लो, तो Delta Corp को यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो यहाँ पे जीएसटी के नोटिस आ गए थे, जो रेट्रोस्पेक्टिव तरीके से जीएसटी क्लेम करने की बात हो रही थी, तो ये चीज़ हुई थी। लेकिन इसको Delta Corp ने कहा था कि हम इसको जो कोर्ट है उसके अंदर यहाँ पे लेके जाएंगे, और Delta Corp है वो बॉम्बे हाई कोर्ट में भी गया है, सिक्किम के हाई कोर्ट में भी गया था, तो यहाँ पे दोनों ही हाई कोर्ट के अंदर इनको राहत मिली है। और जो मुंबई हाई कोर्ट है उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि Delta Corp को डीजीसीआई के थ्रू जो भी नोटिस दिए गए हैं उन नोटिस की जांच की जाएगी, और जो डीजीसीआई है, डीजीजीआई है उसको यहाँ पे जवाब देने के लिए यहाँ पे नोटिस भी जारी कर दिया गया है। और नेक्स्ट जो हियरिंग है वो 5 फरवरी रखी गई है, और 5 फरवरी तक किसी भी प्रकार का एक्शन Delta Corp के ऊपर नहीं लिया जाएगा। तो ये चीज है वो Delta Corp के लिए पॉजिटिव है। अब देखना होगा कि क्या ये चीज होती है। हालांकि कोर्ट के अंदर चला गया है तो वो चीज कंपनी या सेक्टर्स के लिए बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं करेगा, वो एक जो रियल चीज होगी ना वहीं पे डिसीजन आने वाला है। तो यहाँ पे मनमानी नहीं चलेगी डीजीसीआई की। तो ये चीज हुई है, इसके लिए पॉजिटिव खबर आई है। अब यहाँ पे फोर्थ जो न्यूज है वो है एक्सिस बैंक को लेकर के। एक्सिस बैंक के Q2 के रिजल्ट्स आए हैं, वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। रेवेन्यू है यानी कि टोटल जो इनकी से यहाँ पे जो इनकम आई है वो आप देखोगे लगभग यहाँ पे इकतीस हजार छह सौ साठ करोड़ रुपए के करीबन आई है, जो कि यहाँ पे 31.4% के करीबन इंक्रीज होके आई है। प्रॉफिट की बात करोगे तो लगभग यहाँ पे 5863 के करीबन आया है, अट्ठावन सौ तिरसठ करोड़ रुपए के करीबन आया है। और यहाँ पे नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करोगे तो छब्बीस हजार, यहाँ पे छब्बीस हजार छह सौ छब्बीस करोड़ रुपए के करीबन आया है। ये जो भी यहाँ पे लगभग 31.56% के करीबन हाइक करके आया है। तो रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे आए हैं। मार्जिन्स भी देखोगे तो यहाँ पे मार्जिन्स पिछले साल की तुलना में थोड़ा घट के आया है, लेकिन यहाँ पे मार्जिन्स हैं वो थोड़े से ठीक ठाक हैं। लेकिन बाकी आप देखोगे रेवेन्यू है, एबिटा है और एनआईआई है, वो अच्छे रिजल्ट्स हैं इस प्रकार से देखोगे तो। इसके बाद में यहाँ पे टेक महिंद्रा के रिजल्ट्स देखोगे तो टेक महिंद्रा के रिजल्ट्स हैं वो मार्केट के हिसाब से आप देखो यहाँ पे एक्सपेक्टेड डेटा है कि रेवेन्यू तेरह हजार दो सौ करोड़ आना चाहिए था, उसके मुकाबले बारह करोड़ ही आया है। एबिट है वो चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए के करीबन आया है और यहाँ पे मार्केट मान के चल रहा था लगभग एक हज़ार एक हज़ार पाँच करोड़ के करीबन। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो आप देखोगे three point three five percent sorry three point five five percent है, वो यहाँ पे यहाँ पे डाउन होके आया है। तो इसको भी आप देखोगे तो ये प्रॉफिट आप देख लो, यहाँ पे प्रॉफिट भी है, यहाँ पे 505 करोड़ रुपए के करीबन आया है। तो ये मार्केट मान के चल रहा था लगभग 800 करोड़। तो आप मार्जिन्स भी हैं वो भी यहाँ पे बिलो है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी बिलो है, रेवेन्यू भी है वो भी बिलो है। तो हर, हर प्रकार से इसको रिजल्ट्स को देखोगे तो यहाँ पे खराब रिजल्ट्स हैं। अब इनकी कमेंट्री है वो किस प्रकार की है वो तो देखना होगा, कल यहाँ पे जो न्यूज़ हैं उनके अंदर अच्छी तरीके से छप के आएगी तो उसको देखिएगा। तो ये जो रिजल्ट्स हैं इसके खराब रिजल्ट्स हैं। बाकी एक्सिस बैंक के रिजल्ट्स अच्छे आए हैं। जीएसटी के जो यहाँ पे Delta Corp है उसके जीएसटी का मामला मैंने आपको समझा दिया कि किस प्रकार के यहाँ पे मामला हुआ है, उसके लिए अच्छी खबर आई है। और साथ में इसराइल हमास का मामला भी आपको मैंने समझा दिया है। तो हो यहाँ पे वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.